22 सप्टेम्बर धर्मियान केंद्र शासित प्रदेश दादर नगर हवेली आने दमण दीवनी त्रोण दिवस नी मुलाकाते शे त्यारे उप्राश्ट पतीनी आ केंद्र शासित प्रदेश नी प्रथम मुलाका चे 21 सप्टेंबर ना रोज धनकड दादरा नगर हवेली मा सिल्वास तीत नमू Medical Education and Research Institute नी मुलाकात ले दिया थी जैते ओ विध्यार्तियोंने फैकल्टी सभ्यूसाते वारता लाप करियो हतो तेओ डोकमर्डी ओडिटोरियम खाते वेस्ट जोन कल्चरर सेंटर द्वार आयोजी जैहर कारेक्रम मा पन हाजरी आपी हती देशना उपराश्ट्रपती जगदीब धनकर आच्विकेंद्रिय शाषित प्रदेश सेलवास ती एक दिवश्य मुलाकात यावे हता साइली हलिपेड उपर उत्राण करी नमो मेडिकल कॉलेज खाते फैकल्टी विजीट करी विभाग्य निरिक्षान करी हतो नमो मेडिकल कॉलेज थी उपराश्ट्रपती नो काफलो रिंग रोल ओवरब्रीश नीशे नवनिर्मी तु गेमिंग जोन नी मुलाकात लिदी हती तैर बाद डोक मर्डिक हाते डॉक्टर एपी श्री अब्दुल कलाम कॉलेज ना अडिटोरियम हॉल मान नागरीक अभिवादन अने आधिवासे संस्क्रूति आधारी तन रूत्य आने कला करक्रम निहाल हतो आपरसंगे प्रसाशक प्रफूल पटेले आउकारी स्मुरूती शिन्ह भेट आपी हतो सांसत कलाबें डेलकरे श्रीम थी धनकरनू स्वागत करी स्मुरूती भेट आपी हती चिलापंशायत प्रमूख उप्रमूख अने सभियोय पार्ण स्वागत करूथ सिल्वास नगरपालिकाना प्रमुख उप्रमुख पुर्वप्रमुख राकेसी च्वाहाने स्वागत करू हतू अने उप्राष्ट्रपती एम ना वक्त व्यमा प्रदेश ना विकास कारों नी सराहना करी खुशी व्यक्त करी हती। जई भारत अने भारतिय संस्क्रूती नी बुराई करवानो कोई न अधिकार न थी। प्रसाशक प्रफूल पटेलना कारने बिर्दा विवतू। आज निती चाइज ऐसे करो कोई मतलब नहीं है। अपनी साथ से करो। और दिल खोड़ करो। कहते हैं ने कि गंगोरा पर तो गोड़ा दोड़ना ही चाहिए। पर जब देश को स्वार आए। तो यह कुण सोचा की दाई तरफू जाओंगा पाई तरफू जाओंगा। देश को स्वार आओ तो एक ही त्रीकों जाओंगा। देश के अंदर या देश के बहा हमारा सबसे बड़ा धर्म है देश, देश भावना। आमा प्रसंगे त्यम्न जनाव हतु के मारे राशकरण साथे कोईश लेवा दिवा न थी। परन तु कोई न धिकार न थी के विदेश मां जोई भारत नी बुराई करवानी औने भारत नी संस्कुरुतीने नीचु देखाडवानी। संग प्रदिश मां जे विकास करो थाचे तेने लाईने टूरिजम इंडस्ट्रीज अने लोको ने मोटा प्रमाण मा रूजगार मणी रहो छे। आवनार समय मा हजजी पन दान हो अने दमण मा विकास कार्यों थाई अने लोको मोटी संख्या मा प्रदेश नी मुलाकात ले तेवी लागणी व्यक्त करी हती।